का व्हील बेस है, पच्चीस सौ छियासठ एम एम का व्हील बेस है।
क्या आपको लग रहा है जब आपने चलाया वो 1.0 लीटर इस माइंडसेट को मैच कर रहा है?
ये थ्री सिलेंडर है, पावरफुल नहीं होगा, ये वन लीटर इंजन है, दम नहीं होगा, वो सब लोग सरासर गलत साबित होने वाले हैं। स्कोडा फॉक्सवैगन के डीलर बहुत पैसा कमाते हैं।
हम्म। दोस्तों skoda kylaq आ रही है और क्या इसके साथ में फॉक्सवैगन Polo भी आ रही है। आज इसी जब सब चीजों की मिथ बस्टिंग करेंगे और skoda kylaq को लेके आप क्या क्या एक्सपेक्टेशन लगा सकते हैं। देखो आज के पॉडकास्ट में हमारे मेहमान तो हैं अमित सर, और अमित सर से क्योंकि ये First Impression ले चुके हैं skoda kylaq के, मतलब चला चुके हैं और उन्होंने ट्रैक पे चलाया, तो Kylaq के First Impression से जानेंगे क्या क्या मिथ्स हैं Kylaq को लेके एंड ऑब्वियसली फॉक्सवैगन Polo को लेके उनको ट्रबल शूट करेंगे और uh, कुछ ना ऐसी हिडन चीजें आज आपको बताने वाले हैं इस पॉडकास्ट से, आप वो उम्मीद रख सकते हो जो स्कोडा के लिए मार्केट में बहुत ज्यादा प्रेजेंट नहीं है, वो चीजें आपने सुनी नहीं होगी कभी, या अगर स्कोडा ओनर भी आप हो तो क्या-क्या चीजें हैं जो आप अगली बार रिफ्रेन करते हो उसको खरीदने से बचते हो, कैसे वो सुधारी जा सकती है, उन चीजों के ऊपर बात करते हैं। तो सबसे पहले स्कोडा सर मासी, अगर हम स्कोडा फॉक्सवैगन ग्रुप की अगर हम इनकी इनकी टर्मिनोलॉजी ढंग से देखें या फिर माइंडसेट ढंग से देखें तो आप देखोगे मास गाड़ियां जनरली बनाती नहीं है, एंट्री सेगमेंट या हजार सीसी वाली गाड़ियां, नेचुरली एस्पिरेटेड इंजन, उनके साथ कभी नहीं आई। स्कोडा के पास में एक प्रोडक्ट हुआ करता था Fabia and so had Volkswagen Polo. अब क्योंकि वो एक मासी you know segment में एंटर कर रहे हैं Kylaq के साथ में, आपको उस प्रोडक्ट से क्या एक्सपेक्टेशन है और अगर मैं आपके First Impression जानना चाहूं तो क्या रहेंगे वो?
देखो Kylaq के बारे में सिंपल शब्द में कहा जाए, ऐसा सब लोग कह भी रहे हैं, मिनी कुशाक, तो वो बिल्कुल परफेक्टली फिट बैठता है क्योंकि वह बिहेव वैसा ही कर रही है।
हम्म। हम्म।
लुक्स में फ्रंट लुक का जो डिजाइन है वो डिजाइन फिलॉसफी स्कोडा वाली है, तो चाहे वह स्कोडा की कोई भी गाड़ी लो, डिजाइन फेस सिमिलर लगेगा कि लगेगा ये एक ही घर के लोग हैं, तो बस वैसे ही डिजाइन है उसकी।
हम्म। हम्म।
हेडलैम्प बदले हुए जरूर हैं लेकिन वो डिजाइन फिलॉसफी सेटिंग वैसे ही है, तो वो लगता है कि स्कोडा फैमिली की गाड़ी है।
हम्म।
बस थोड़ा डिफरेंट ये है कि कुशाक जहां एरोडायनामिक ज़्यादा बनाई गई थी, उसको देख के फोटो में लगता था हैचबैक है ये तो, तो वो फील Kylaq के साथ नहीं है।
हम्म। हम्म।
Kylaq थोड़ी सी ज़्यादा बॉक्सी, थोड़ी सी ज़्यादा उठी हुई लगती है, जैसे कि वेन्यू के साथ में है, जहां सोनेट ज़्यादा एरोडायनामिक है वहां वेन्यू थोड़ी उठी हुई लगती है। तो बस ये वाली गाड़ी थोड़ी उठी हुई है ताकि हेडरूम ज़्यादा मिल जाए, बस ये कोशिश थी स्कोडा की इस गाड़ी के साथ।
हम्म। हम्म।
सब फोर मीटर है, ग्राउंड क्लियरेंस सेम है, वही जो कुशाक में मिलता है 1.89 एम एम का।
व्हील बेस अच्छा व्हील बेस है, पच्चीस सौ छाछठ एम एम का व्हील बेस है, तो ये व्हील बेस भी अच्छा माना जाता है और इस व्हील बेस का नतीजा उनको ज़्यादा बूट स्पेस देने की कोशिश है और उसके लिए थोड़ी चालबाजियाँ भी उन्होंने की हैं, बात करेंगे उस बारे में भी।
हम्म। हम्म। हम्म।
ओवरऑल आगे से देखो अगर गाड़ी को तो आपको फेस तो कुशाक वाला लगता है, लेकिन साइड से देखते लगता नहीं यार ये तो उठी हुई गाड़ी है, थोड़ी सी बॉक्सी है, थोड़ी सी बोलेरो का भी डीएनए डाल दिया गया है इसके भीतर, बस ऐसा है।
हम्म। हम्म। <laughs>
पीछे से देखने में ये कभी-कभी एस्टर वाली लाइटों जैसा फील कराती है। बाकी डिजाइन में मुझे लगता है कि एक्स्टर कुशाक को मर्ज करो तो जैसे लगेगा वैसा कुछ कुछ लग रहा है।
हम्म।
देखो एक्स्टर, हुंडई एक्स्टर, बस वो ऐसा थोड़ा थोड़ा मर्ज ऐसा लग रहा है।
एक्स्टर की एस्टर? एक्स्टर, ओके। हम्म।
देखने में तो ठीक लग रही है फिलहाल तो, यही कहूंगा।
हम्म। अच्छा, स्कोडा फॉक्सवैगन ग्रुप ये दोनों जब भी गाड़ियां बनाती हैं तो ड्राइवर सेंट्रिक बहुत होती हैं सर, एंथुजियाज्म भरा रहता है गाड़ी हमेशा से, मतलब वो ड्राइवर को चिल्ला के बोलती है कि मेरे को और तुम खींच सकते हो, ये तो मेरी नॉर्मल स्पीड है। मैं मतलब हमेशा से वो कंफर्ट जोन को अगर आपको हटाना है तो वो उस तरीके की गाड़ियां हैं। क्या आपको लग रहा है जब आपने चलाया वो 1.0 लीटर इस माइंडसेट को मैच कर रहा है, एंथुजियाज्म को? क्या वो 1.0 लीटर का जो 3 सिलेंडर इंजन है, जनरली लोग 3 सिलेंडर को समझते हैं कि, अ, बहुत ही लेथार्जिक होगा, जो कि एक्चुअली नहीं है इस तरीके से, क्योंकि वो 1.0 बहुत हमने यूज भी किया है उसको, वो पोलो में भी आ गया था, तो वो पहले वाली रैपिडो, रैपिड में भी डाला गया था, वेंटो में आया, फिर अब इन गाड़ियों में परसिस्ट कर रहा है। कैसा सूट कर रहा है वो इंजन?
देखो इंजन बहुत अच्छा है, बस प्रॉब्लम क्या है कि हमें लगता है कि नेचुरली एस्पिरेटेड बड़े साइज के इंजन ही अच्छे हो सकते हैं।
हम्म।
जब तक आप ये ओल्ड स्कूल थ्योरी से बाहर नहीं निकलोगे तब तक आप इस इंजन को समझ नहीं पाओगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये फॉक्सवैगन ग्रुप का टीएसआई इंजन है जो ज़्यादा बार पावर प्रोवाइड करते हैं, जो ज़्यादा मज़ेदार होते हैं चलाने में, जिनमें पावर की कमी नहीं होती है।
हम्म।
ये 1 लीटर इंजन कई 1.5 लीटर इंजन को यह कहता है निकल बाहर, हवा आने दे, आसपास नहीं है तो मेरे।
हम्म। हम्म।
सच बात है ये। लेकिन जब आप इसे छोटी गाड़ी में लाते हो तो ये और पावरफुल बन जाता है।
हम्म। हम्म।
क्यों? क्योंकि यहाँ पे वेट कम है कुशाक के मुकाबले, साइज कम है, तो ज़्यादा आसानी से उसको चलने में मदद मिलती है और उसका फ़ायदा दिखता है कि थोड़ी सी ज़्यादा पेपी है, थोड़ी सी ज़्यादा हैंडलिंग की तरफ है।
Power to it. हम्म।
हमने इसे रेस ट्रैक पे चलाया है और यूं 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 सब करके देख लिया इसको।
हम्म।
ये वास्तव में बहुत कंट्रोल में चल रही है। काफ़ी चीज़ें बहुत अच्छी हैं, जो थोड़ी बहुत कमियां थी मैंने कंपनी को बताई, उनका कहना है कि हम दूर करने की कोशिश करेंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
हालांकि अब लॉन्च में बहुत ज़्यादा वक्त तो नहीं बचा है, लेकिन फिर भी मेरे हिसाब से वो कुछ करने के मूड में दिखते हैं मुझे।
नहीं है। हम्म।
चलाने में तो मज़ेदार है। 1 लीटर इंजन को अगर कोई ये कहता है ये 3 सिलेंडर है ख़राब होगा, ये 3 सिलेंडर है पावरफुल नहीं होगा, ये 1 लीटर इंजन है दम नहीं होगा, वो सब लोग सरासर गलत साबित होने वाले हैं।
मतलब इसमें 99.9 परसेंट नहीं, पूरे 100 परसेंट वो गलत साबित होंगे।
हम्म। देखो Kylaq तो मैंने नहीं चलाई है, लेकिन सर इस सेगमेंट में और जितनी भी गाड़ियां हैं ना, आ, मेरी one of the favourite is the XUV3XO। केवल ड्राइविंग अगर मुझे देखनी हो, उसके साथ में किक है वो, वो जब व्हील स्पिन होते हैं, भले ही ट्रैक्शन कंट्रोल ऑन हो तब भी वो हल्के से व्हील स्पिन कर जाती है, तब तो मजा आता है उस गाड़ी को चलाने में। प्लांटेड है, मजा आता है। मतलब कहने का मतलब ये है कि जब आप उस गाड़ी को चलाओगे, लेके निकलोगे, तो आपको क्लोज टू ईवी वाली फील आती है। तो यहाँ पर जब आपने चलाया, क्या ये कहना इजी होगा आपके लिए कि one of the best driving driving centric गाड़ी ये होने वाली है सेगमेंट की?
नहीं, वो तो नहीं होने वाली है, क्योंकि वो तमगा अभी भी XUV3XO के पास है, वो नहीं बदल रहा है।
हम्म। अच्छा।
हाँ, लेकिन जब बात आती है सोनेट के वन लीटर इंजन टर्बो चार्ज वाली, जो सब महंगा इंजन है, या वेन्यू का वन लीटर इंजन जो टर्बो चार्ज इंजन है महंगा है, या फिर अगर आप बात करें नेक्सॉन का इंजन जो 1.2 टर्बो है, जो 1.2 है टर्बो भी है, लेकिन उसकी भी पावर फिगर लगभग सिमिलर ही है।
हम्म। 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 हम्म।
वो 170 एनएम टॉर्क देता है, ये 178 एनएम टॉर्क देता है, उससे 8 एमएम ज़्यादा ही है, भले साइज में छोटा हो।
हम्म। ज्यादा ही है।
तो एक्चुअल में ये इंजन दमदार है, तो इंजन बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा है, लेकिन इससे वो TGDI engine जो कि XUV3XO में आता है, उससे कंपेयर करना पावर के मामले में गलत होगा।
हम्म।
लेकिन वो उस इंजन की अच्छाई है और वही उस इंजन की सबसे बड़ी कमी है कि उसमें एवरेज का नाम का चीज़ आती ही नहीं है।
हम्म। बोल नहीं है।
मतलब इवन कई मुझे ऐसे मिले XUV3XO owner जिनका ये कहना है कि अमित जी ये तो साढ़े पाँच का एवरेज दे रही है, और सच बात कह रहे हैं, वो झूठ नहीं बोल रहे हैं।
अरे वाह।
देखिए उनके शहर में ट्रैफिक भी ज़्यादा है इसलिए कम दे रही है, लेकिन वो इंजन चलाने में मज़ा इतना आता है कि या तो वो सह लेते हैं या झेल रहे हैं, क्योंकि उन्होंने अपना मन की की है।
हम्म। अच्छा, फीचर के मामले में स्कोडा फॉक्सवैगन ग्रुप कभी भी एट पार नहीं रहा है। मतलब अगर आप देखोगे तो जनरली मिसिंग रहती है उनके फीचर्स में। वो शायद फीचर्स को थोड़ा बॉयकॉट करते हैं क्योंकि एक, एक रिलायबिलिटी का जो धब्बा लगा है अभी फॉक्सवैगन स्कोडा के ऊपर, वो आज भी परसिस्ट करता है और वो जनरली उनके गियर बॉक्स पे बहुत ज्यादा लगा है compare to in fact spare parts availability भी, और स्पेयर पार्ट्स मिल भी जाएं तो अगर आप आफ्टर मार्केट भी जा रहे हो तब भी बहुत महंगे। I am a proud owner, proud बोलूंगा मैं, ओनर ऑफ फॉक्सवैगन Polo. लेकिन सर अभी मैंने डेढ़ साल पहले उसका सस्पेंशन चेंज कराया था। जब मैंने उसका सस्पेंशन चेंज करा तो पूरा सस्पेंशन, स्टीयरिंग रैक, असेंबली वगैरह तीन तीस हजार रुपए की मुझे ओरिजिनल बताई गई थी आफ्टर मार्केट। अगर मैं कंपनी में करा लेता तो, तो कुछ और हिसाब किताब आता। तो मैंने क्या किया, मैंने लोकल जो इंडियन वेंडर्स हैं उनके, उनसे खरीदा तो तकरीबन बारह तेरह हजार रुपए की पड़ी मुझे, हाफ ऑफ द प्राइस। लेकिन ऑन द अदर एंड अगर यही चीजें आप मारुति सुजुकी में खरीद लोगे तो मुझे लगता है कि ये भी प्राइसेस आपकी सात साढ़े सात हजार रुपए में आप सेटल कर लोगे। अब पोलो चलाने के बाद में वो डेढ़ साल के बाद में लोकल उसके जितने भी मैंने कंपोनेंट्स लगाए थे वो सारे वियर आउट हो गए। अभी ये हालत है कि मुझे दोबारा लगाने पड़ेंगे। ऑन द अदर एंड ओरिजिनल लगा लेता है एक बार, तो हो सकता है दो तीन साल और वो चल जाते। तो ये स्पेयर पार्ट्स का जो महंगा होना है, ये आगे कितने साल तक परेशान करने वाला है लोगों को?
देखो, एक रीजन है, स्कोडा फॉक्सवैगन कह तो रहे हैं कि वह अब इंडियनाइज वर्जन लेके आ रहे हैं, लोकल ज़्यादा मैन्युफैक्चर करेंगे पार्ट और लोकलाइजेशन ज़्यादा बड़ा रखेंगे, वो 90 परसेंट तक जाना चाहते हैं। बातें बड़ी बड़ी हैं, लेकिन ये बात भी सही है कि बहुत सारे पार्ट्स ना तो जर्मन जो उनका मेन हेडक्वार्टर है वो चाहता है कि आप इंडिया बनवाओ, क्योंकि उस पर उसे रॉयल्टी मिलती है, उस पर उसे पेटेंट का बेनिफिट मिलता है, इसलिए वो चाहते ही नहीं कि वो इंडिया से बनवा के लिए जाएं ताकि सस्ते पड़े।
हम्म।
इसलिए वो चाहते हैं उनके ही वेंडर यहाँ पे सप्लाई करके वो इंडियन कंज्यूमर से उसका पेटेंट और कॉपीराइट चार्जेस लेके अपनी रॉयल्टी लेके अपने पेट को भरा रखें।
हम्म। हम्म।
ये सबसे बड़ी गंदी आदत है फॉक्सवैगन ग्रुप के साथ कि वह लोकलाइज पार्ट्स का रियली कम इस्तेमाल करते हैं और यही रीजन है कि उनके लिए उन पार्ट्स को मार्केट में सस्ते पे देना, मेंटेनेंस कॉस्ट कम करा पाना, सर्विस चार्जेस कम करा पाना, पार्ट्स की कीमत कम करा पाना मुश्किल हो जाता है।
हम्म। हम्म।
और ये बात बहुत लोग मुंह से खुल के नहीं बोलते कि असली रीजन ये है कि कंपनी ये नहीं चाहती कि उसके स्पेसिफिक पार्ट जिस पर उसने आर एन डी में पैसा खर्च किया था वो बड़ी आसानी से लोकल बन जाए, वो बिल्कुल नहीं चाहते हैं।
हम्म।
और यही रीजन है कि उन्हीं पार्ट्स की वजह से एक तो उनकी कारें महंगी भी आती हैं और फिर जब वो पार्ट्स ख़राब होते हैं तो उन पर ज़्यादा पैसे भी लगते हैं इंडियन Consumers के, और वो बातें काफ़ी ज़्यादा हम इंडियंस को चुभती हैं।
देने वाला।
और यहाँ पे फॉक्सवैगन के साथ ये कमी है, उनके ग्रुप के साथ ही ये कमी है। ऊपर से वहाँ उनके एमडी भी आजकल बड़ी बड़ी बातें करने लगे हैं। उनके सीईओ ने एक इंटरव्यू में बोल दिया कि हम ओवर इंजीनियर्ड प्रोडक्ट इंडिया में देते हैं। मतलब पूरी ऑटोमोबाइल जर्नलिस्ट से लेकर एक्सपर्ट तक उस पर हंसने लगे। बोले भाई साहब ऐसा कुछ भी आप ओवर इंजीनियर्ड नहीं करते हो जो इंडिया में बाकी मैन्युफैक्चर नहीं कर रहे। आप हंडई को देखो, किया को देखो, उनकी कारें ज़्यादा फीचर रिच है, ज़्यादा टेक्नोलॉजी को लेके आई हुई कारें हैं, रिलायबल भी ज़्यादा है, उनके पास ज़्यादा ऑप्शंस भी हैं और आप काफ़ी पीछे रह जाते हो।
रिलायबल है सर। <laughs>
हाँ, आपके पास परफॉर्मेंस ज़रूर थोड़ी सी बेटर है कुछ इंजन्स के साथ में है, लेकिन ऐसा नहीं है कि आप बहुत टेक्नोलॉजी को सपोर्ट कर पाओ या कॉस्ट कटिंग कर पाओ या पार्ट्स की कीमत कम कर पाओ। उसका रीजन केवल यही है कि आप अपनी जिद बहुत चला रहे हो, थोड़ा सा लोकलाइज हो जाओ ज़्यादा और पार्ट्स आसानी से अवेलेबल कराओ आफ्टर मार्केट, शायद बात बनेगी। इंडियन Consumers अच्छी चीज़ें पसंद करता है मगर सही कीमत पे मिले तो।
अच्छा, इस प्रोडक्ट के आने की वजह से सर मुझे लगता है कि इम्पैक्ट बहुत ज्यादा पड़ने नहीं वाला है sub-4 मीटर गाड़ियों पे। एक तो ऑब्वियसली अवेलेबिलिटी बहुत ज्यादा है, है ना, और ऊपर से स्कोडा फॉक्सवैगन जो ग्रुप है ना वो मतलब है तो वो मिडिल क्लास ऑर्डर की, लेकिन उसमें भी थोड़ा इलीट के तरफ जो है वो झुकाव ज्यादा रहेगा। जो एक बार फॉक्सवैगन स्कोडा चला ले तो वो फिर शायद हुंडई मारुति पे कभी आए भी ना, वो जनरली नहीं आते हैं। वो या तो स्विच करेंगे फिर ऊपर ही, मतलब 30-40 लाख से ऊपर जीप में चले जाएंगे या कुछ इस तरीके की ब्रांड्स में चले जाएंगे, अमेरिकन ब्रांड्स में चले जाएंगे। और ऐसे में जब हम स्कोडा को दोबारा री एंटर होते हुए देख रहे हैं एक ऐसे सेगमेंट में जो मास है, तो कितना इम्पैक्ट डालेगा ये आपके हिसाब से, और इम्पैक्ट क्या वो इम्पैक्ट ऐसा होगा जो और OEMs को हर्ट करने वाला है?
नहीं, आपको क्या लग रहा है? ध्यान से समझ के मुझे बताइए।
हम्म,
मैं Kylaq चला चुका हूं, लेकिन आप सब बाकी सब कारें चला चुके हैं, आप भी तो देख रहे हैं उनके क्या नंबर्स आ रहे हैं।
हम्म,
चाहे वो सबसे अधिक बिकने वाली पंच हो जो पंद्रह हज़ार यूनिट बिकती है, फ्रॉन्क्स थर्टीन थाउजेंड यूनिट बिक रही है, ब्रेजा ट्वेल्व थाउजेंड थर्टी थाउजेंड यूनिट बिक रही है, वेन्यू आठ से दस हज़ार यूनिट बिक रहे हैं, सोनेट भी सात आठ से, से दस हज़ार यूनिट के आसपास बिक रहा है, XUV3XO पाँच से सात हज़ार यूनिट पर मंथ बिक रहा है इस समय।
हम्म।
तो ऐसी कंडीशन में आपको क्या लग रहा है, आप भी तो बताओ।
सर मेरे मेरे पॉइंट ऑफ व्यू अगर आप जानोगे तो एक तो नंबर्स बहुत ज्यादा है इस सेगमेंट में, तो लोग कन्फ, और कंफ्यूज हो जाएंगे।
हम्म।
एक तो सबसे पहले सबसे बड़ा बात ये है। दूसरी चीज, अगर मैं यहाँ पर you know forecast करने की कोशिश करूं तो स्कोडा के पास ना बहुत ज्यादा नंबर पहले भी नहीं है। अगर स्लाविया की आप यूनिट्स देखोगे तो हजार बारह सौ के आसपास ठीक ही रहती है। इस प्रोडक्ट के आने की वजह से पहले हनीमून पीरियड में अगर हम बात करें तो छह महीने तक सात महीने तक हो सकता है कि ये साढ़े तीन हजार यूनिट से लेके साढ़े चार हजार यूनिट के आसपास तक करे, लेकिन फिर जो ग्राफ नीचे गिरेगा वो 1800 से 2500 के आसपास आ जाएगा और वहां पे सेटल हो जाएगा। यानी कि 2500 यूनिट के अंदर अंदर ही ये करने वाली है इवन आफ्टर गेटिंग लॉन्च। और सबसे दूसरी बात ये है कि जब आप इसका बेस वेरिएंट ही देखोगे तो वो एट पार होगा नहीं, क्योंकि ये आ ही रही है एक 1.0 टर्बोचार्ज इंजन के साथ में। दैट मींस कि कॉस्टिंग कहीं ना कहीं साढ़े आठ से नीचे तो नहीं जाने वाली। और ऐसे प्राइस में प्राइस में अगर आप साढ़े आठ लाख रुपए में skoda kushaq Kylaq की तरफ जाओगे तो आपके पास में you know number of गाड़ियां जो कॉम्पैक्ट एसयूवीज हैं वो बढ़ती हुई नजर आएंगी। अब जो क्रेटा होगी, सेल्टॉस होगी और गाड़ियां इस तरीके की हो जाएंगी। तो वहां पर मुझे लग रहा है जो कि एक्चुअली इससे ज्यादा परफॉर्मेंस भी देंगी at you know some money. तो 14-15 लाख तक जब इसका वेरिएंट आप देखोगे टॉप ऑफ वहां पर वेरी गाड़ियां बहुत ज्यादा हो जाएंगी। तो वहां पर मुझे लगता है कि एक स्वीट स्पॉट तो उन्होंने ढूंढ लिया था कि हाँ यार हम कॉम्पैक्ट श्रेणी में नहीं थे, 4 मीटर की श्रेणी में नहीं थे, वहां पर उन्होंने वो पॉइंट तो ढूंढ लिया, लेकिन उसको वो कैसे you know affordability की तरफ झुकाते हैं वो एक देखने वाला मेरे को चैलेंज फिलहाल फील हो रहा है स्कोडा को इस चीज को लेके। साढ़े आठ लाख रुपए समथिंग जो कॉस्ट एफिशिएंसी की तरफ काउंट नहीं हो रहा है।
हाँ, ये बात मैं एग्री करता हूँ कि जहाँ कॉम्पिटिटर इतने सारे हो गए हैं और कॉम्पिटिटर्स लगभग सेवन लाख रुपीस के आसपास से कारें देने लगे हैं।
एग्जैक्टली ऑन रोड।
हाँ, और जब सेवन लाख रुपीज़ आपको कार मिल जाती है, eight lakh rupees, nine lakh rupees में तो अच्छे वेरिएंट मिल जाते हैं, इनमें सब कुछ फीचर्स आने लग गए हैं।
हम्म
ऐसी कंडीशन में जब कुशाक अपना सॉरी Kylaq आदत पड़ गई है, और Kylaq जब अपने वेरिएंट लेके आएगी तो उसके बेस वेरिएंट ही इस प्राइस पे होंगे।
Kylaq. हम्म
उस कंडीशन में वो ये कहें कि नहीं हमारा टर्बो चार्ज है, ज़्यादा पावर है, उससे कोई सुनने को तैयार नहीं होगा, क्योंकि फीचर्स आप टॉप वेरिएंट वाले उस प्राइस में दे नहीं पाओगे जो उस प्राइस में ऑलरेडी लोग दे चुके हैं।
हम्म
तो ऐसी कंडीशन में ये बात सही है कि स्कोडा के लिए चैलेंज बना रहेगा। दूसरा एक और ध्यान से आप देखें तो ये सेगमेंट छः लाख रुपए से शुरू हो रहा है मैग्नाइट और काइगर के साथ, और उसके बाद पहुंच रहा है इसका टॉप वेरिएंट पंद्रह लाख, साढ़े पंद्रह लाख रुपए में, जो कि XUV3XO का है।
हाँ हाँ बिल्कुल।
तो ऐसी कंडीशन में अब उनमें एडास भी आने लगे हैं, चाहे XUV3XO हो, वेन्यू, सोनेट, सब में एडास फीचर्स आ गए हैं।
हम्म 360 डिग्री कैमरा है सर।
हाँ, 360 डिग्री कैमरा, ऐसे फीचर्स आ गए हों। तो अब कुशाक उस सॉरी Kylaq उस प्राइस <laughs> अब नहीं बिक पाएगी, तो ये दिक्कत तो आने वाली है और शायद इसकी वजह से नंबर्स भी नहीं आने वाले हैं।
Kylaq. हाँ
दूसरा भाई, जिसको दिमाग में ये बैठा हुआ है कि हमें 1.2 नेचुरली एस्पिरेटेड इंजन चाहिए, हमें 1.5 लीटर इंजन चाहिए, हम थ्री सिलेंडर नहीं खरीदेंगे, जिस या उनको पता ही नहीं कि थ्री सिलेंडर में भी इतने अच्छे इंजन आते हैं जो 1.5 और 4 सिलेंडर से भी अच्छे हैं, हैं?
हाँ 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 अच्छे हो। हम्म
उनको पता ही नहीं है वो क्यों आपके पास जाएंगे, उनको जाना ही नहीं है। आप 6 लाख की भी दे दोगे तब भी नहीं जाएंगे आपकी कार खरीदने, क्योंकि उनको खरीदना ही नहीं है स्कोडा।
अच्छा, मेरे को ना एक कन्वर्सेशन सर याद आ रही है अभी, तकरीबन चार पांच साल पहले की बात है, हम लोग इधर आपके घर पे ही बैठे हुए थे और हम फोर्ड एकोस्पोर्ट के बारे में बात कर रहे थे। उन्होंने अपना इको बूस्ट इंजन हटाया था और 1.5 नेचुरली एस्पिरेटेड इंजन डाला था, जिसकी वजह से क्या होता, कॉस्टिंग उसकी बहुत ज्यादा बढ़ गई थी। तो ये भी कुछ कुछ वैसा सा ही महसूस हो रहा है अभी फिलहाल, क्योंकि वहां पर तो 1.5 की वजह से टैक्स इतना ज्यादा लग गया था, बट इसका इंजीनियरिंग कॉस्टली है क्योंकि इस वजह से ये महंगी हो जा रही है। तो ये दोनों ही कम से इस तरीके से मैनेज हो रही है कि फोर्ड एकोस्पोर्ट और ये वो भी इसी वजह से नहीं बिक पाती थी पेट्रोल में, और डीजल ऑब्वियसली फिर आप देखते थे डीजल उसका बढ़िया था लेकिन वो महंगा था फिर।
महंगा काफ़ी था उसका। ये बात सही है कि हम इंडियंस इस बात को नहीं समझते कि बड़ा इंजन जब आता है तो अपने साथ साथ टैक्स भी लेकर आता है और पॉल्यूशन की भी प्रॉब्लम्स भी लेके आता है।
हम्म हम्म
जैसे ब्रेजा पर बाकी नेक्सॉन, वेन्यू, सोनेट इन सब के मुकाबले आपको 16 से 18% ज़्यादा टैक्स देना पड़ता है।
हम्म
तो एक्चुअल में ब्रेजा इसलिए ज़्यादा महंगी हो जाती है। अगर उसमें 1.2 लीटर इंजन लगा दें एक लाख रुपए सस्ती एक दिन में हो जाएगी वो, सिर्फ एक लाख रुपए।
हम्म
हर वेरिएंट एक लाख रुपए सस्ता हो जाएगा, उसका टॉप एंड भी एक लाख सस्ता होगा, बेस भी एक लाख सस्ता हो जाएगा, क्योंकि एक लाख रुपए तो सिर्फ गवर्नमेंट को टैक्स में जा रहे हैं। तो बड़ा इंजन देना हमेशा समझदारी नहीं होता है, क्योंकि वो पैसा ना तो कंपनी के पास जाता है ना कस्टमर के पास जाता है, वो सीधा गवर्नमेंट के पास टैक्स में चला जाता है। इसलिए बेहतर तो ये रहेगा कि छोटा इंजन दिया जाए, पावरफुल दिया जाए। पावरफुल है, बस प्रॉब्लम कहाँ है कि स्कोडा के पास ऑप्शंस नहीं है। Venue 1.2 litre engine naturally aspirated, 1 litre turbocharged engine, diesel engine, manual, IMT, torque converter, DCT, सारे ऑप्शंस मौजूद हैं। वहीं अगर आप सोनेट के साथ जाए तो सेम ऑप्शन वहां भी उपलब्ध है। चलो छोड़ो, जाने दो, नेक्सॉन के साथ जाइए, 1.2 लीटर टर्बोचार्ज्ड, 1.5 लीटर डीजल, उस पर भी मैनुअल ऑटोमेटिक दोनों ऑप्शन है, सीएनजी आ गया है, ईवी भी आ गया है। तो अब नेक्सॉन में ही जब इतने सारे ऑप्शन हो गए हों, सबके पास मल्टीपल ऑप्शन हो गए हों, तो फिर ये कैसे पॉसिबल है कि आप केवल एक इंजन के साथ उन सबसे भिड़ने चले जाओ?
हम्म।
मतलब हमारे पास केवल तीर कमान है, बंदूक भी नहीं है, पिस्टल भी नहीं है, चाकू भी नहीं है, तलवार भी नहीं, कुछ भी नहीं, सिर्फ एक ही तीर कमान, उसी से हम खेलेंगे। तो आप ऐसे लोगों से कैसे जीत पाओगे जिनके पास सारे हथियार मौजूद हैं?
हाँ।
तो हथियार कम है स्कोडा के पास, और शायद इसीलिए जो आपने नंबर्स बताए थे कि 1800 लेकर 2400 यूनिट जो हनीमून पीरियड खत्म होने के बाद आएगा, यानी पहले छह महीने खत्म होने के बाद आएगा, मुझे लगता है कि 1800 से 2400 की जगह मैं थोड़ा और ग्रेस पीरियड दे देता हूँ, साढ़े तीन हजार यूनिट, इससे ऊपर नहीं जाने वाला।
हाँ। हाँ। हम्म। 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 हम्म।
उसका रीजन स्कोडा के पास कोई दूसरे ऑप्शन नहीं है।
हम्म।
अगर वो सीएनजी देते तो शायद उनको पास चार हजार नंबर पार करने में हेल्प पक्का मिल जाती, क्योंकि इंडियन अब सीएनजी को वैल्यू करने लगे हैं।
हम्म।
वहाँ सीएनजी को भी बीस साल लग गए इंडिया में स्थापित होने में, लेकिन जिन लोगों को सीएनजी खरीद चुके हैं, चला चुके हैं, वो सब सीएनजी को पसंद करते हैं और वो कतई उसको बुरा नहीं मानते, ना सामाजिक तौर पे, ना चलाते समय, ना उनको कॉम्प्लेक्स आता है, वो मजा लेते हैं, खूब बढ़िया चलाते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
कि वो तो उल्टा कहते हैं, भैया मैंने तेरे से एक लाख ज़्यादा दिए हैं खरीदते समय, उनको और शान महसूस होती है बोलते समय।
हम्म।
जबकि पहले लोग समझते थे सीएनजी वाला गरीब आदमी है इसलिए वो सीएनजी पे चल रहा है, अब अब ये माइंडसेट छूट गया है।
हम्म। हम्म।
तो ये सब चीज़ें हैं, स्कोडा को भी इससे बाहर निकलना चाहिए और मेरे अंदाज ऑप्शन भी देना चाहिए। और इस सेगमेंट में एंटर हो रहे हैं तो आइए भाई साहब, मुकाबला तैयार किए खड़े हैं लोग।
लेकिन एक चीज और आप यहाँ पर देखना सर, जब स्कोडा कि अगर हम मान लो कि ये 2000 यूनिट्स भी करते हैं, फॉर एग्जांपल 2000 भी करते हैं, अभी वो टोटल यूनिट्स तकरीबन तीन तीन हजार से ऊपर कर रही हैं।
हम्म।
तो ये गाड़ी आने की वजह से अगर हम बेयर मिनिमम 2000 यूनिट्स भी मान लें तो मतलब 50-60% तो रिवाइवल हो गया इसका। कंपनी रिवाइवल देखो ना, मतलब इस प्रोडक्ट के आने की वजह से ही वो कहीं ना कहीं आप देखना प्रॉफिट्स और गेन, अभी भी प्रॉफिट्स में वो आ चुके हैं। इमेज 2.0 पे उन्होंने 8000 करोड़ रुपए लगाए हैं अब, लेकिन प्रॉफिट्स जब अचीव होने लगे हैं तो इस वेरिएंट के या इस कंप्लीट प्रोडक्ट के आने की वजह से वो मुझे लगता है कि उनको बेनिफिट जरूर होने वाला है। भले ही वो उस माइंडसेट से ना निकले कि हम लोगों की जो गाड़ियां वो सबके लिए नहीं बनी, वो केवल एक्सक्लूसिव या एलीट क्लास लोगों के लिए बनी है। एंड आज भी
नहीं, बात आप समझना मेरी बात ध्यान से, हम इंडियंस नंबर्स से कैलकुलेट करते हैं, हमें लगता है नंबर कम बिक रही है, भाग जाएगी, घाटे में होगी पक्का, क्योंकि मारुति तो इतना बेच रही है।
हम्म। हम्म।
हमारे पास सेगमेंट का एक ऐसा एग्जाम्पल हमारे दिमाग में बैठा हुआ है कि मारुति डेढ़ लाख कारें बेचती, तुम तो पांच हजार नहीं बेच पा रहे, तुम तो भागोगे भागोगे बच ही नहीं सकते, तुम्हारी तो बत्ती गुल होने वाली है, तुम तो घाटे में हो, तुम्हारा कुछ वो ये जानते नहीं कि सब कंपनियां फायदे में है, कोई घाटे में नहीं है, किसी का धंधा धर्म खाते ऐसे नहीं चल रहा है, सब कमा रहे हैं आपसे, भले वो दो हजार बेच रहे हैं लेकिन दो हजार बेच के भी कमा रहे हैं।
हाँ बिल्कुल। हाँ
क्यों? क्योंकि इंडिया इतना बड़ा मार्केट है जहां दो हजार कारें बेचना बड़ा आसान है।
हम्म।
और यही कंपनीज जब दूसरे देशों में डेढ़ सौ यूनिट बेचती हैं, पचास यूनिट बेचती हैं, नब्बे यूनिट बेचती है, तो वहां खुश है। तो इंडिया में ढाई हजार बेची क्यों नहीं खुश होंगी? तो अगर इनको चार हजार पांच हजार यूनिट हो जाते हैं, कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से कंपनी बड़ी गदगद होगी।
हाँ।
तुम्हें लगेगा फ्लॉप हो गई गाड़ी, कंपनी को लगेगा वो तो सुपर हिट हो गए।
हम्म। अच्छा, एक चीज और है, कंज्यूमर के दिमाग में क्या रहता है कि भाई मैं बस 1500 यूनिट बिक रही है, सड़कों पे दिखती कहाँ है, जैसे कि अब आप पॉइंट उठा रहे थे, उनको ये नहीं पता कि वो सर्विस से भी कमा रहे होते हैं, उनको ये नहीं पता कि वो फाइनेंस बेच के भी कमा रहे होते हैं, इंश्योरेंस बेच के भी कमा रहे होते हैं, इंश्योरेंस के रिटेंशन जब अगले साल वो दोबारा कॉल बैक आप, आपको आती होगी हमेशा कॉल सेंटर से कॉल की मैम मैं मारुति सुजुकी से बोल रही हूँ, क्या आप इंश्योरेंस करा लो हमारे से।
हाँ।
ऑब्वियसली आप हो सकता है पॉलिसी बाजार से करा लेते हो, लेकिन उस तरीके के फॉर्मेट भी तो है। तो बहुत सारे तरीके हैं जहाँ से accessories is one of them. अब जनरली लोग जो है वो अब डीलर पे जाने लगे कि भाई मेरे को एसेसरीज जो है वो आपसे ही लगवानी है, वो कंपनी फिटेड का कम से कम माइंडसेट दिमाग में ऐसा आ जाता है कि यार डीलर से लगवा रहा हूँ तो शायद कंपनी फिटेड ही हो, वो कहीं ना कहीं एक्सक्यूज है ऑल दो, लेकिन इन सब चीजों से भी तो वो कमा रहे होते हैं। तो सबको बस मिथ बना हुआ है वो।
देखो, स्कोडा फॉक्सवैगन के डीलर बहुत पैसा कमाते हैं।
हम्म।
सच देखा जाए तो बाकी कुछ और डीलरों से ज़्यादा पैसा कमा लेते हैं जो उतने ही नंबर में बेचते हैं।
हम्म।
उसका रीजन है कि आप अगर गाड़ी बाहर से सर्विस करवाते हो तो स्कोडा और फॉक्सवैगन या बाहर के पार्ट्स लगवाते हो, वो वारंटी कट कर देते इमीडिएटली बगैर संकोच के।
हम्म। हम्म।
जबकि मारुति हंडई वाले कहते हैं अरे चलें दे यार, हो गया हो गया, क्या दिक्कत है, वो सबकी वारंटी कट नहीं करती।
हम्म।
लेकिन ये लोग कट लिख के करते हैं, कहते हैं तुमने ये छोटा सा पैच क्यों लगवाया, वारंटी तो जाएगी, तुमने बल्ब क्यों चेंज करा है कार के, वारंटी तो जाएगी ही जाएगी। कोई भी मतलब लीनियंसी नहीं है। यानी वो डीलर्स यहाँ पर ज़्यादा पैसा कमाने के लालच में बिल्कुल स्ट्रिक्ट है और डीलर कमा रहे हैं, वह कंपनी भी कमा रही है।
हम्म।
क्यों? कंपनी ने उनको फ्री हैंड दे रखा है, तू अपने हिस्से की मोटी कमाई कर, मैं अपने हिस्से की ज़्यादा पैसे ऐंठ कर कमाई कर रहा हूँ, महंगे पार्ट्स बेच कर कर रहा हूँ, तो कंपनी तो दोनों कमा रही है।
हम्म।
तो स्कोडा फॉक्सवैगन ग्रुप यहाँ से जाने वाला नहीं है।
हम्म।
इंडिया में जितना पैसा वो कमा रहे हैं उससे वो खुश हैं, उनको कोई तकलीफ नहीं है, तो वो यहाँ से नहीं जाएंगे।
हम्म।
आपको आइडिया नहीं है इसलिए आप गलत असेसमेंट किए बैठे हो। सच बात यह है कि गलती आपके आइडिया की है, आपके सोचने के तरीके की है। कंपनी तो मस्ती में है, मक्खन लगा के आराम से रह रही है, उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। दो कारें आपको दिख रही हैं लेकिन वो दो से ही अच्छे पैसे कमा रहे हैं।
हाँ।
और अब तो ऐसी कार आ रही है जिससे तो extra butter bread and butter आ रहा है उनका।
हो सकता है कि ऑल टुगेदर जितने यूनिट्स पिछले महीने मेरे ख्याल में तैतीस सौ यूनिट्स हुई थी उनकी, और तो तैतीस सौ तो शायद ये वैसे ही एवरेज पे आ जाए, मतलब लोवेस्ट पीरियड पे भी ये अपने तैतीस सौ के करीब जो है वो बिकने लगे।
हाँ। हम्म।
एनीवे आज मैं हाल ही में पढ़ रहा था इंटरनेट पे भी जो है वो बहुत सेंसेशनलिज्म इस चीज को लेके चल रहा है कि फॉक्सवैगन Polo आ रही है, और क्या एक चांसेस हैं कि जो Kylaq अभी लॉन्च हो रही है उसी को फॉक्सवैगन Polo के नाम पर रजिस्टर करके लॉन्च कर दिया जाए। अब ये पता प्रॉब्लम किस वजह से आ रही है, क्योंकि 2026 तक Polo का जो है वो ट्रेडमार्क फॉक्सवैगन के पास में था, वो एक्सपायर होने वाला है, और शायद कहीं दोबारा से जो है वो ट्रेडमार्क लेने के लिए फॉक्सवैगन ने अप्लाई किया होगा, तो ये न्यूज कहीं से लीक हुई और Kylaq मीनवाइल जो है वो लॉन्च होने वाली है। और जनरली आप देखते हो स्कोडा के जो प्रोडक्ट हैं वो ऑब्वियसली स्कोडा फॉक्सवैगन एक ही ग्रुप है, तो वो स्किन रैप करके फॉक्सवैगन दोबारा से रीलॉन्च करता है। हमने कुशाक एंड टाइगन में ये देखा है, स्लाविया एंड वर्टस में ये देखा है, तो कहीं Kylaq और Polo तो नहीं आ रही है। तो आ, उनके इनफैक्ट एमडीज और मार्केटिंग हेड्स का भी कहीं ना कहीं इंटरव्यूज में हमने देखा है कि Polo आ सकती है, but we will be retaining the name, और नाम ही केवल हम लेंगे, क्या वो एसयूवी होगी, उसमें कुछ क्लैरिटी उन्होंने नहीं दी, बस थोड़ा सेंसेशनलिज्म बना कर छोड़ दिया। आपको क्या लग रहा है अमित सर, क्या Polo आ रही है कि नहीं आ रही? <laughs>
Polo जो कार थी वो नहीं आ रही है, बिल्कुल नहीं आ रही है, हंड्रेड परसेंट नहीं आ रही है, इंडिया में वो नहीं बनेगी, ये कंफर्म।
हम्म। ठीक है, हम्म।
अब क्या Polo इंडिया में बेची जाएगी? हो सकता है एक कंट्री ऐसा है जहां पर Polo राइट हैंड ड्राइव वाली जो इंडिया में चलती है वो मैन्युफैक्चर होती है, हो सकता है वहां पर जीटी वर्जन आता है उसे इंडिया में बेचा जाए, लेकिन वो सीबीयू होगा। जब सीबीयू होगा तो उस पर 160 परसेंट पचास परसेंट टैक्स लग जाएगा और उसकी कीमत हो जाएगी पचपन लाख रुपए।
हम्म। बिल्कुल।
पचपन लाख रुपए में कोई पोलो लेगा? ऐसा कोई धरती में पैदा हुआ है इंडिया में? मुझे नहीं लगता है कोई खरीदेगा। तो कंपनी को भी बात पता है कि पचपन लाख रुपए की पोलो क्यों कोई खरीदेगा, तो क्यों लॉन्च की जाए, तो इसलिए वो कभी इंडिया आ नहीं सकती। अब रही बात ट्रेडमार्क और इन सब चीज़ों की, तो मैं आपको बता दूं, मेरे पास ऑलमोस्ट आठ से दस ट्रेडमार्क हैं मेरे पास पर्सनल खुद के, अलग अलग ब्रांड के नेम के कॉपीराइट है मेरे पास, और मैं उसे रिन्यू करवाता रहता हूँ। क्यों रिन्यू करवाने का खर्चा केवल साढ़े छः हज़ार रुपये है। इससे क्या फ़र्क पड़ता है इतनी बड़ी अरबों की कंपनी को? जब कारगुरु जैसे आम आदमी को फ़र्क नहीं पड़ता है तो एक कंपनी को क्या फ़र्क पड़ेगा नाम रिवाइव करने? ठीक है, हम ज़िंदगी भर के लिए पोलो नाम रखेंगे, भले हम ज़िंदगी में कभी पोलो लॉन्च ना करें, तो उससे क्या नुकसान है?
यूज़ ना करें।
ताकि दूसरा कोई ना कर पाए। चाहे वो मसाले वाला एक नाम था, याद है आपको?
एमडीएच।
<laughs> तो ऐसे हमेशा रहे हैं। और इवन आपका ध्यान से देखो तो हम एवरेस्ट कभी लॉन्च नहीं कर पाए इंडिया में नाम से। क्यों? क्योंकि उसके नाम का भी वही मैटर था और हमने उसे एंडेवर करके खरीदा है इंडिया में। तो ऐसा रहा है कॉपीराइट, इसीलिए कोई अपना लूज नहीं करना चाहता है कि उसने एक बार नाम बना लिया है तो भले उसे लॉन्च ना करे, लेकिन हमारी मेहनत से तुम नहीं कमा पाओ, इसलिए हम कॉपीराइट वापस रिन्यू करा लेंगे, ताकि कोई दूसरा पोलो नाम ना इस्तेमाल करे, इसलिए हम रिन्यू करा लेंगे।
करेक्ट। नहीं सर, ये भी अभी मार्केट में अफवाह है कि Kylaq को जो है वो पोलो रीनेम करके फॉक्सवैगन लॉन्च करेगा। ऑल्दो उनके कुछ प्लान्स नहीं है ऐसे, अभी वो स्टेक है वर्टस और टाइगन के साथ में, वो बहुत खुश हैं। वो अभी भी मतलब उनके पास में तीन प्रोडक्ट हैं, जबकि स्कोडा के पास में चार प्रोडक्ट हैं। सुपर्ब भी है उसमें और कोडियक भी है जो कि सीबीयू यूनिट है दोनों। उसके बावजूद फॉक्सवैगन ज्यादा कर रही है स्कोडा से, तकरीबन पैंतीस सौ यूनिट के करीब कर रही है, जहाँ स्टॉक स्कोडा जो है तीन हजार के आसपास कर रही है, चार हजार तक भी चली जाती है फॉक्सवैगन। तो क्या लग रहा है आपको, Kylaq आने वाली है क्या पोलो करके?
<laughs> देखो, Kylaq पोलो करके आएगी इसकी उम्मीद नहीं है, बराबर है। कंपनी एक नया नाम देना चाहिए अगर वो उसे लाते हैं तो। हालांकि उन्होंने साफ मना किया है, मेरे से डिस्कशन में कंपनी के एमडी ने, आशीष गुप्ता ने साफ मना किया है कि वह फॉक्सवैगन पे कोई मिनी एसयूवी नहीं ला रहे हैं जैसा कि स्कोडा ला रहा है। उनका कहना है कि हमारी अगली तैयारी जो है वो है टिगुआन की तरफ, जो कि एक्चुअल में बड़ा प्रोडक्ट है, और वह बड़े प्रोडक्ट की तरफ जाएंगे और स्कोडा को थोड़ा सा मास मार्केट तरफ भेजेंगे।
साइड लाइन।
इस तरह से ये एक कंपनी एक्चुअल में अब ये एक कंपनी हो गई है, पहले दो अलग अलग कंपनीज थी, अब एक कंपनी हो गई, उसका नाम हो गया है Skoda Volkswagen India private limited.
हम्म हम्म बिल्कुल। Skoda Volkswagen India private limited.
तो अब इतने बड़े नाम वाली कंपनी में स्कोडा पहले आ रहा है, फॉक्सवैगन बाद में आ रहा है, यानी स्कोडा लीड करता रहेगा। और स्कोडा के पास टीम भी बड़ी है भले फैक्ट्री एक ही है जिसमें स्कोडा, फॉक्सवैगन, ऑडी की गाड़ियां बनती हैं, लेकिन उसका मेन पर्पज़ यही है कि वो अलग-अलग सबको डिफाइन करके रखें। फॉक्सवैगन थोड़ा महंगी कारों की तरफ ज़्यादा फोकस करेगा, स्कोडा थोड़ा सस्ती कारों और आम कारों की तरफ फोकस करेगा जिससे नंबर्स ला सके।
बजट। हम्म।
इस तरह से पूरी कंपनी मिलकर, जो कि इंडिया में लगभग पांच ब्रांड ऑन करती है, लैम्बोर्गिनी है और पोर्शा है और ऑडी है और स्कोडा फॉक्सवैगन, ये पांच ब्रांड इंडिया में आते हैं और ये पांचों ब्रांड के लिए उनकी यही पॉलिसी है कि ये अपनी अपनी जगह बने रहेंगे, इनमें कोई बदलाव नहीं आएगा।
हम्म। पोर्शा, ऑडी, स्कोडा। हम्म। हम्म। वैसे मैं अगर पास्ट एक्सपीरियंस की भी बात करूं तो फॉक्सवैगन ने हमेशा से स्कोडा को अपफ्रंट रखा भी है। उन्होंने पहले इंडिया में जब कमबैक आया, जब आए वो सॉरी, तो 2001 में वो ऑक्टेविया के साथ में आए। उसके बाद छह साल तक फॉक्सवैगन कोई मतलब ऐसा कुछ मेजर उन्होंने अनाउंस नहीं किया। छह साल के बाद 2007 में फॉक्सवैगन एंड ऑडी दोनों एक साथ वो लेके आए, फिर वो पांच छह साल के लिए गायब हो गए।
हम्म।
फिर वो 2012 में आए, फॉक्स फॉक्सवैगन लेके आया पोर्शा, लैम्बोर्गिनी, इन दो को जो है वो लेके आया।
हम्म। हाँ, हाँ, बिल्कुल बिल्कुल।
अब वो 12 साल के लिए दोबारा गायब है। हो सकता है कोई और ब्रांड वो <laughs> करना चाह रहे हो, बट एनीवे ये सारी कन्वर्सेशन थी हमारी, तो क्लैरिटी जो है वो आपको मिल चुकी है, मुझे उम्मीद है। एंड और उस क्लैरिटी के सारे सारे हकदार हैं अमित जी। और बाकी तो मतलब मुझे उम्मीद है कि ये पॉडकास्ट काफी पसंद आया होगा। मतलब जनरली हमने सारी चीजें इसमें कवर कर दी, उम्मीद है कि लगभग सारी चीजें कवर हो ही गई हैं। और हाँ, रिलायबिलिटी एंड स्पेयर पार्ट्स के ऊपर हमने बात कर ली थी, लगभग सारी चीजें हो गई हैं। अमित सर, कुछ आपको लग रहा है कुछ छूट गया हो तो माइक इज योर्स.
मुझे लगता नहीं कोई ऐसी इंपॉर्टेंट बात जो व्यूवर्स को जाननी चाहिए थी और वो हम शायद बताने से चूक गए हों। मेरे हिसाब से हमने सभी पॉइंट डिस्कस किए हैं और मैं ये कहूँगा कि स्कोडा एक अच्छी कोशिश कर रहा है, बस वो ऑप्शन कम दे रहा है, ऑप्शन उसे और ज़्यादा देने चाहिए। बाकी मेरे अंदाज प्रोडक्ट में कोई ऐसी कमी मुझे कैमोफ्लेज चलाकर और देखकर महसूस नहीं हुई है, सब कुछ अच्छा है। फीचर्स ज़रूर थोड़े से ऐसे हैं जिनको लेके मुझे शिकायतें हैं कि थोड़े और होने चाहिए, जैसे एडास देना चाहिए, लेकिन चूंकि वो बड़ी गाड़ियों में ही एडास नहीं दे रहे हैं, वर्टस और स्लाविया और कुशाक इनमें ही नहीं दे रहे हैं, तो मुझे लगता नहीं कि ग्रुप का अभी छोटी कार से एक एडास देने का मन बनता है। थ्री सिक्सटी भी मिसिंग हो रहा है। और भी अगर हम देखें चले, हाँ कुछ फीचर्स अनएक्सपेक्टेड हमें देखने को मिल गए, जैसे पैसेंजर साइड सीट पर उन्होंने पावर्ड सीट दे दी है, पीछे टाइप सी यूएसबी पोर्ट दे रखे गए हैं। तो ऐसी कई चीज़ें अच्छी भी हैं, ऐसी बात नहीं है कि सब कुछ ख़राब ख़राब है। इवन सीटों में पॉकेट में भी बड़ा वर्सेटाइल इंतजाम कर रखा उन्होंने कि मतलब डबल पॉकेट सिस्टम है, एक में मोबाइल फंसाइए, एक में मैगजीन फंसाइए और भी सब चीज़ें।
वो तो पहले भी करते थे।
हाँ, तो छोटी कार में भी देना ये भी तो वही, अगर आप एक अलग पॉकेट बनाते हैं तो खर्चा तो बढ़ता है ना सीट पर, तो खर्चे कम करने की जगह उन्होंने समझदारी के काम किए हैं, ऐसा नहीं है। लेकिन हाँ, कुछ फीचर्स अभी भी मेरी नज़र में मिसिंग है। अगर ये 360 कैमरा नहीं देना चाहते थे तो फ्रंट पार्किंग सेंसर्स दे सकते थे, जिससे भी काफ़ी हेल्प मिलती है लोगों को।
हम्म।
तो ऐसे कुछ और भी ट्रिक कर सकते आगे फ्यूचर में, देखते हैं क्या होता है।
चले गाइस, हाँ thank you so much Amit ji आने के लिए, और हम मिलेंगे एक और नई वीडियो में।
ओवरऑल सब बढ़िया है। Thank you.
आप तब तक सब्सक्राइब करके जरूर जाना और मुझे बताना क्या क्या चीजें चेंज कर सकते हैं। हम ऐसी बहुत सारे इंटरेस्टिंग पॉडकास्ट आने वाले टाइम में जो है लेके आने वाले हैं। Until next time, bye bye, take care, keep in car, bike, whatever vehicle you are having, drive safe guys.